हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ नरेश जोशी। अभी अपने DCcircuit का लास्ट टॉपिक है Maximum Power Transfer Theorem। हमारे सभी टॉपिक कंप्लीट हो गए हैं, अभी लास्ट टॉपिक बचा है Maximum Power Transfer, वो मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ। बहुत ही टफ नहीं है, सिंपल ही है सभी टॉपिक, बट आपका डिपेंडिंग ऑन your study. अगर आपको कुछ भी डाउट रहता है फिर भी आप मुझे कमेंट्स कीजिए, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। और सबसे बड़ी बात, DCcircuit खत्म हो रहा है, जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, नरेश जोशी के नाम से यूट्यूब पे चैनल है Naresh Joshi, you can subscribe it और okay, you can share it, you can like it, ठीक है। अपने फ्रेंड्स में, अपने, अ, जहां भी आपको आपका नेटवर्क से उसमें आपको इसको शेयर कीजिए, मैक्सिमम से मैक्सिमम इसको शेयर कीजिए, ओके, ताकि हर एक को उनको बेनिफिट्स हो सके, क्लियर। और सब्सक्राइब नहीं किया तो मैक्सिमम सब्सक्राइब, क्योंकि मैं और भी ऐसे टॉपिक्स में और भी ऐसे सब्जेक्ट में मैं वीडियो डालूंगा जो आपको शायद एंड तक आपको यूजफुल रहेगा, ठीक है। तो एटलीस्ट आप सभी लोग सब्सक्राइब करें, okay. So now we are start Maximum Power Transfer. Maximum Power Transfer Theorem होता है क्या, सिंपल थोड़ा सा मैं बता देता हूँ idea. Maximum transfer, Maximum Power Transfer Theorem में load resistance is equal to source resistance. हमेशा लोड रेजिस्टेंस क्या होगा, उसका सोर्स रेजिस्टेंस के इक्वल होगा, तभी क्या होगा, पावर मैक्सिमम ट्रांसफर होगा। उसको अपन जहां ऐसे भी बोल सकते हैं load resistance equal to Thevenin resistance, ठीक है। जो अगर आपका थेवेनिन रेजिस्टेंस लोड रेजिस्टेंस इक्वल होगा तभी आपका कंडीशन क्या कहलाएगा, Maximum Power Transfer Theorem, clear. अब इसमें आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। अब इसमें हम सबसे पहले क्या फाइंड आउट करते हैं प्रॉब्लम सोल्व करने के लिए, तो सबसे पहले हम आरटीएच फाइंड आउट करेंगे। जैसे हमको आरटीएच फाइंड आउट पता चल जाएगा, उसके बाद हम आरएल निकाल लेंगे, ठीक है। आरएल निकालने के बाद हम क्या फाइंड आउट करेंगे, वीटीएच निकालेंगे। वीटीएच निकालने के बाद हम क्या फाइंड आउट करेंगे, पी मैक्स। पी मैक्स निकालने का मैंने यहाँ पे फॉर्मूला लिखा है, P max equals to VTH square upon four RTH. ये फॉर्मूला आपको यूज करना है, बस इतना ही आपको ध्यान रखना है numerical पर्पज के लिए। हाँ, एक चीज यहाँ पे ध्यान रखना, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसका derivation. State and explain Maximum Power Transfer Theorem। ये डेरिवेशन आप किसी बुक से अच्छे से कर लेना, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही अगर numerical नहीं पूछते तो वो पूछते हैं, ये ध्यान रखना, ठीक है। उसको मैं क्वेश्चन बोल रहा हूँ, वापस सुन लीजिए दोबारा। State and explain Maximum Power Transfer Theorem, clear. This is a straightforward questions, okay, it will be asked in the university exam also, clear. Now Maximum Power Transfer Theorem, see this is a circuit diagram. ये सर्किट डायग्राम आपको गिवन है कि आप क्या लिखा है, find R L P max, ठीक है। हमको आर एल निकालना है और पी मैक्स निकालना है, सिंपल। अभी सबसे पहले अपना first step, step one, calculation of RTH, ठीक है। आरटीएच फाइंड आउट करेंगे, तो आरटीएच फाइंड आउट करने के मेथड से हमें remove RL by open circuit, replace voltage source by short circuit and replace current source by open circuit. ठीक है, ये आपको थ्री पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको जब भी आरटीएच आप निकालोगे ये तीनों पॉइंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, यही पॉइंट से आपको आरटीएच पता चलेगा। नाउ ठीक है, अब सर्किट सिंप्लीफाई करते हैं। ये क्या है, वोल्टेज सोर्स है, तो ये आपका क्या हो गया, शॉर्ट हो गया, 15 ओम, 10 ओम, 6 ओम। ये करंट सोर्स है, ये करंट सोर्स यहाँ पे क्या हो गया, ओपन हो गया, इसको ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, और यहाँ पे 4 ओम रेजिस्टेंस रह गया था, 4 ओम। क्लियर, ये आपका लोड रेजिस्टेंस हमने क्या कर दिया, रिमूव कर दिया, ए एंड बी। ठीक है, यहाँ पे हमको क्या फाइंड आउट करना है, R T H. Okay, now see this two resistance are in parallel, 15 by series parallel reduction method, by series parallel reduction method. Clear. So यहाँ पे 15 पैरेलल किसके हैं, 10 के। सो 15 into 10 upon 15 plus 10, तो कितना हो गया ये, कैल्शियम सोल्व कर लेंगे, 15, 15 into 10 upon 15 plus 10, bracket close, तो आंसर कितना आया, 6। ठीक है, तो सर्किट अपना दोबारा सिंप्लीफाई हो जाएगा। ठीक है ना, तो उसको मैं यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ। सो ये आपका 4 ओम है, 6 ओम है, A, A B R T H 6 ohm. अभी देखो all resistance are in series, 6 6 6 4, ये सभी रेजिस्टेंस क्या है आपके सीरीज में। तो again last by series parallel reduction method. ठीक है, तो सभी ऐड हो जाएँगे, तो यहाँ पे एक ही रेजिस्टेंस हो जाएगा, A B six plus six twelve, twelve plus four sixteen, तो ये हो गया 16। तो यहाँ पे आपको आर टी एच की वैल्यू क्या मिल गई, 16। तो आर टी एच इक्वल्स to कितना आ गया, 16 ओम। ठीक है, ये आपका क्या आ गया, आर टी एच आ गया। ठीक है, एक स्टेप फर्स्ट सोल्व हो गई। अभी आपका नेक्स्ट स्टेप, ठीक है, नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, step number second, calculation of Calculation of R L, ठीक है। अब आर एल कैलकुलेशन करने के बाद एक पॉइंट ध्यान रखना है, जो Maximum Power Transfer Theorem होता है उसकी कंडीशंस क्या होती है, by Maximum Power Transfer Theorem, by Maximum Power Transfer Theorem R L equals to R T H, ठीक है। तो ये आपकी कंडीशंस होती है Maximum Power Transfer. तो R L, so R L equals to R T H, और आर टी एच की वैल्यू हमको क्या मिली 16, तो आर, आर एल की वैल्यू क्या हो गई 16 ओम। तो ये आपका एक आंसर आ गया आर एल का, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज ध्यान देना, exam में नॉर्मली आपको दो ही चीज पूछते हैं, एक तो आर एल पूछते हैं और एक पी मैक्स पूछते हैं, ठीक है। ये आपको ध्यान, Maximum Power Theorem में दो ही चीज इंपॉर्टेंट है, आर एल और पी मैक्स। तो यहाँ पे आपका आर एल, इसके लिए मैंने इसको यहाँ पे आंसर लिखा है, ठीक है, क्योंकि ये आंसर पूछेगा वहाँ पे exam में। मैंने यहाँ पे सिंपल क्वेश्चन लिखा find R L and P max, but आपको exam में कुछ भी घुमा के पूछे आपको ध्यान रखना वहाँ पे आर एल निकालना है और पी मैक्स निकालना है। ये आपकी स्टेप सेकंड हो गई। Now step third, step third calculation of VTH, ठीक है, वीटीएच निकालेंगे, क्लियर। अब वीटीएच निकालने के लिए आपको सर्किट देखना है कैसा है सर्किट में, वापस स्टेप आपको ध्यान रखना वही, replace R L by open circuit. अब हम आर एल को ओपन सर्किट है और उसी के अक्रॉस हम क्या फाइंड आउट करेंगे, वीटीएच, ये ध्यान रखना। जहाँ हम लोड रेजिस्टेंस को रिमूव करेंगे या रिप्लेस करेंगे, ये उसके अक्रॉस हमको क्या फाइंड आउट करना है, वीटीएच। तो सर्किट को दोबारा ड्रॉ करना है क्योंकि हमको दोबारा जरूरत पड़ेगी, ठीक है। ये सर्किट देखो, ये लोड रेजिस्टेंस था ए और बी, इसको मैंने यहाँ पे ओपन कर दिया, ठीक है, क्लियर। और इसी के अक्रॉस हमको क्या फाइंड आउट करना है, वीटीएच। तो ये हो गया प्लस माइनस, बाकी यहाँ पे जितना सर्किट है एज it is draw कर लेते हैं, 10 ohm, 15 ohm, 20 volt, 6 ampere, ये कितना 2 एम्पियर, सॉरी 6 नहीं 2 एम्पियर, 6 ओम यहाँ पे रेजिस्टेंस, क्लियर। और ये 4 ओम, देखो ये ओपन कर दिया और इसी के अक्रॉस हमको क्या फाइंड आउट करना है, वीटीएच, क्लियर। तो अभी देखो यहाँ पे पहले हम सिंप्लीफाई करेंगे इसको। तो सिंप्लीफाई करने के लिए अपन क्या करते हैं, मेश एनालिसिस यूज करते हैं। तो आपका ये मेश 1 है, इसमें करंट I one पास हो रहा है, ठीक है, तो प्लस माइनस प्लस माइनस। और ये दूसरा मेश है, क्योंकि ये ओपन सर्किट है तो ये मेश बनेगा नहीं, तो यहाँ पे कुछ करना नहीं है। ये आपका मेश 2 है और इसमें जो करंट पास हो रहा है कौन सा, आई टू, तो इसमें डायरेक्शन का प्लस माइनस, क्लियर। ये डायरेक्शन हमको मेंशन करके रखना है। अब देखो सिंपल ठीक है, तो फ्रॉम सर्किट से हमको एक चीज डायरेक्ट मिल रही है, from circuit I two, I two की वैल्यू क्या है, टू एम्पियर, क्योंकि हमारा डायरेक्शन आई टू है और ये करंट सोर्स गिवन है। एक चीज जाना, कभी भी कोई भी सर्किट में अगर करंट सोर्स आउटसाइड ब्रांच में प्रेजेंट है तो उस करंट की वैल्यू हमको डायरेक्ट मिलेगी। अगर करंट सोर्स दो मेश के बीच में प्रेजेंट है तो वहां पे सुपर मेश होगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पे भी करंट सोर्स क्या आउटसाइड ब्रांच में, देखो ये बाहर आ गया, तो अब यहाँ आई टू इक्वल टू क्या हो गया, टू एम्पियर, तो आई टू की वैल्यू हमको मिल गई टू एम्पियर, ठीक है। ये आपका एक आई टू आ गया। नेक्स्ट हमको क्या निकालना है यहाँ पे, apply KVL to mesh one, Ohm's law लगाते तो भी हो जाता, लेकिन हम केवीएल लगा दे रहे हैं, ठीक है। Twenty minus fifteen I one minus ten I one equals to zero, तो कितना हो गया ट्वेंटी और minus twenty five I one equals to zero, तो I one equals to कितना हो जाएगा, ठीक है, ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी फाइव, तो ये आएगा मेरे ख्याल से twenty upon twenty five, zero point eight ampere, ठीक है। तो ये आपको मिल गया किसका, I one का वैल्यू। तो यहाँ पे आपका I one कितना आ गया, I one equals to zero point eight ampere, clear. अभी हमको फाइंड आउट क्या करना है, वी टी एच। अब वी टी एच फाइंड out ये इंपॉर्टेंट है, इसके लिए अपन पाथ जो सिलेक्ट करेंगे ये आपका पूरा पाथ रहेगा ऐसा, ठीक है। मैं ब्लेड पेन से ड्रॉ कर रहा हूँ, ये पूरा पाथ रहेगा, ठीक है। और बाद में हम ऊपर भी जाएंगे तो ये, ठीक है, मेन पाथ आपका ये रहेगा ऐसा पूरा, ठीक है। लेकिन अब देखो अभी यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, ऐसे जाता है, उल्टा जाता है, ठीक है ना। अपने को उल्टा नहीं ना, मैंने आपको क्लियर बताया, जब भी आपको वीटीएच फाइंड आउट करना आपको पाथ कौन सा फॉलो करना है, क्लोज, क्लोज, क्लॉकवाइज डायरेक्शन, ठीक है। अब यहाँ पे क्लॉकवाइज डायरेक्शन, अब ये देखो ये ओपन सर्किट है, यहाँ पे, यहाँ पे अपने को क्या फाइंड आउट करना है, वीटीएच, ठीक है ना। तो ये इसकी पोलैरिटी प्लस माइनस हो गई। अब यहाँ पे कनेक्ट नहीं है, ये पूरा ओपन है, ठीक है ना, ये वाला जो मैंने यहाँ पे ऐसा ड्रॉ किया है, ठीक है ना, ये पूरा आपका ओपन है, तो हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन फॉलो करेंगे। अब यहाँ पे कोई करंट हम दूसरा कोई करंट एज्यूम नहीं करेंगे, ठीक है ना। अब ये जो करंट गिवन उन्हीं के डायरेक्शन हमको उसी के डायरेक्शन से हमको कैलकुलेट करना है, ठीक है। कैसे करना है आपको समझ में आ जाएगा, देखिए, ठीक है। सी क्लॉकवाइज जा रहा हूं मैं, यहां से आ जाऊंगा तो फोर, फोर में कोई करंट पास नहीं हो रहा, तो फोर इंटू क्या आ जाएगा, जीरो। पहले यहाँ पे लिख देता हूँ राइटिंग वीटीएच इक्वेशन, यहाँ से इधर आया, इधर जा रहा हूँ मैं, देखो क्लॉकवाइज, जैसे पूरा क्लॉकवाइज होता है ना, मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ। तो फोर इंटू जीरो, कोई करंट पास नहीं हो रहा फोर में तो जीरो हो गया। देन माइनस, अभी देखो यहाँ पे किसकी पोलरिटी, अब माइनस नहीं लेंगे, इसकी पोलरिटी क्या माइनस है तो माइनस से हायर लोअर से अपन हायर जा रहे हैं तो क्या लेंगे, प्लस टेन, करंट कौन सा पास हो रहा है, I one, ten into I one. Next इधर आएंगे तो माइनस, अभी देखो यहाँ पे माइनस एक्चुअली क्या है, अपन जाते तो माइनस, लेकिन माइनस नहीं, लेकिन इसकी अब ये करंट की पोलरिटी लेंगे तो आई टू, यहाँ पे कौन सा करंट पास हो रहा है, आई टू, तो क्या आएगा plus six into I two, ठीक है। और इधर क्या आएगा, ऐसे आया तो ये क्या प्लस है तो माइनस है, तो हम यहाँ से प्लस से माइनस की ओर जा रहे हैं तो क्या होगा, fall in potential, so minus V T H. ये ध्यान देना है। वापस बता देता हूँ एक बार, क्लॉकवाइज फॉलो करना है तो इधर से आए, ऐसे जा रहा हूँ मैं पहले, तो माइनस फोर इंटू जीरो क्योंकि कोई करंट नहीं है, देन प्लस ये, ये साइन यूज करना है, plus ten into I one क्योंकि I one current pass हो रहा है, इसमें एक ही रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस से एक ही करंट पास हो रहा है, इस रेजिस्टेंस से भी एक ही करंट पास हो रहा है आई टू, तो इधर आएंगे तो क्या हो जाएगा, minus higher potential lower potential, higher potential sorry lower potential से हायर पोटेंशियल जा रहे हैं तो माइनस का क्या हो जाएगा प्लस, तो plus six I two, clear. And इधर आए तो माइनस वी टी एच, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो वी टी एच को उस साइड शिफ्ट किया, डायरेक्ट प्लस हो जाएगा, तो V T H equal to क्या हो जाएगा, ten into I one, I one की वैल्यू कितनी है हमारी zero point eight plus six into I two, I two की वैल्यू, टू की वैल्यू क्या है टू एम्पियर टू, ठीक है। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे, ten into zero point eight plus bracket में लेकर सोल्व करना, कभी कोई मिस्टेक नहीं होता कि plus six into two twenty, तो यहाँ पे आपका वी टी एच कितना आ गया, ट्वेंटी वोल्ट आया, ठीक है। ये आपका क्या हो गया वी टी एच, क्लियर। अभी नेक्स्ट, नेक्स्ट तुमको क्या फाइंड आउट करना है, step number four, step number four, ठीक है, calculation of, calculation of P max, ठीक है। तो पी मैक्स का फॉर्मूला हमको पता ही है, पी मैक्स इक्वल्स टू क्या है, V T H square four R T H, तो वी टी एच की वैल्यू कितना है ट्वेंटी स्क्वायर, और आर टी एच की वैल्यू कितनी हमने निकाली थी, देखो R T H equals to कितना है, ये R T H equals to sixteen, ठीक है ना। तो आर टी एच की वैल्यू हमने सिक्सटीन निकाली थी, ठीक है। तो अभी यहाँ पे क्या है four into R T H कितना है सिक्सटीन, इसको सिंप्लीफाई करेंगे, twenty whole whole square Divide by four into sixteen, four into sixteen, तो कितना रहा टू, देखो ये आ गया two point, sorry six point two five, तो ये आ गया six point two five watt. P max कितना आ गया four into two point six five watt. Clear? तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर। ये भी एक दूसरा आंसर, दो ही चीजें पूछते हैं Maximum Power Theorem में, एक तो पूछते हैं आर एल और दूसरा पूछते हैं पी मैक्स। ओके फिनिश, मेरे ख्याल से होप सो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। और प्रैक्टिस करते जाइए, DCcircuit पूरा मॉड्यूल मेरा यहाँ पे फिनिश होता है। अच्छे से आप प्रैक्टिस कीजिए, कुछ भी डाउट है तो मुझे मैसेज डालिए, ड्रॉप कीजिए, मैं आपको भेजूंगा, ठीक है। किसी को भी नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो मुझे मैसेज कर सकते हैं, I will send you. और first you have to subscribe my channel, मेरे चैनल का नाम है नरेश जोशी, यूट्यूब पे आप सर्च करिएगा आपको मिल जाएगा नरेश जोशी। और मैक्सिमम इसको सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स लोगों को बोलिए सब्सक्राइब कीजिए और मैक्सिमम इसको शेयर कीजिए, ठीक है, ताकि सभी लोगों को, उनको जिनको जरूरत है उनको हेल्प होगा। Okay, thank you very much, see you, bye.